जिनका नंबर दो है, दो नंबर को यहां पर निम्रलोजी में, चंदर का नंबर कहा जाता है, जोते साज़ते में दो मतलब प्रशवराशी है, प्रशवराशी का सुक्र है, दो और चार मिला रहे हैं, तो छे को रहा है, सुक्र आपका बलवान है, आपके रेकर लियान कारी हो आने वाला है, सुग समाचा देके आने वाला है, सनी से जब सुक्र अटेश हो जाता है और ज्यादा पावर्पूर हो जाता है, वह है एक सखलता कि अग्रसक हो जाते हैं, इनकी व्यापार में भी दिन दूनी राच उनी तरक्षी अपने आप होती चली जाती है, यह हमेशा अ लेकिन अच्छा इनको रूप पसंद होता है, आपके लिए सबसे अच्छा देखिए, एक छोटा सा अपाय में बता रहा हूं, आप पूरे दोचार चोबिश में करते हैंगे, तो नियम से आपको बहुत बनी सपलता की प्राप्ती हो सकती है, सबसे पहरे आप अपने काम की सुक्रवार से करें, सुक्रवार को सुक्र गुजार करें, कि आज आपका सुक्र गुजार करता हूं, कि आज मिसे सुक्रवार मिला है, और एक बार अपने इस्ट देवी सक्ती को याद करें, अपने माता को याद करें, अपने भुजर्गों महिलाओं को याद करें, उनका स आशिरवाद प्राप्त करेंगे, यह सुक्र आपके लिए बहुत प्रफापशानी हो सकता है, इसके बाद, शुक्रवाद को अपने घर में माता के लिए अपने पतली के लिए मिठाई जरूर नाए, वाइट के लिए मिठाई खलाने से भी बहुत एक अच्छा प्रफाप जाते हैं, तो आप पांच फुटी अक्षट परमातपा के चाड़ा में समत्त करेंगे, उनका अशिवाद प्राप्त करेंगे, और उसके बाद, सुबह प्रातेकाल, अपरे हातों से ही, जहां आपको बिल लगता है, जल भर के लाना है, इक ताबेह लोटे में, और शुतोर जाते हैं, तैबिक सक्तियों को याद करते हैं, वर जल आप अपर पूरे घर में घुमा करके, पीपल के पेड़ को छोड़ सकते हैं, या प्रभू का अफशेक जुकरते हैं, वो अफशेक भी कर सकते हैं, इस प्रकार से पुरे साल पर आपको ओम रही, पुष्पदल्त जि प्रप्ति तो सक्तियों